हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, तो भैया हम आ गए हैं क्या अपने लास्ट के चैप्टर्स में, है ना। दो से तीन चैप्टर बचे, बाकी पूरा एसएसटी खत्म। आई होप आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। हर बच्चा 90 प्लस परसेंट के लिए तैयारी कर रहा होगा ना। मेरिट लिस्ट में हर बच्चे को आना, Abhipsa के बच्चे को आना ही है। अब Abhipsa के अब हमारे लिए बच्चे बन चुके हैं, है ना। क्यों? क्योंकि आप हमारे साथ पूरे इस एग्जाम तैयारी में लगे हो। आप शुरू से एंड तक अगर हमारे साथ पढ़ रहे हो तो मतलब जान रहे हो कि हम, हम, हम आपके एग्जाम के साथ खड़े हैं, है ना। जितने दिन आप एग्जाम देने जाओगे उतने दिन तक हम आपके साथ रहेंगे, तो बिल्कुल डरने नहीं है। छत्तीसगढ़ के बच्चे बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, ये हमको पता है, और इसी तरीके से आप पूरे एग्जाम में बेस्ट परफॉर्म करोगे, ये भी मुझे पता है, ठीक है। चलो हम अपना देरी नहीं करते हुए अगले चैप्टर पे आ जाते हैं। कौन सा है भाई? पूरा दिख रहा है क्या? अनाज। अनाज से संबंधित कौन सा चैप्टर था भाई? खाद्य सुरक्षा। चलो आगे जाते हैं अपने चैप्टर्स पे। ये कौन सा है? इकाई सात, जिसमें से एक दो तीन मार्क्स से छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे। तो आज हम खाद्य सुरक्षा करेंगे, फिर उपनिवेशवाद का खात्मा और शीत युद्ध देखेंगे, ठीक है। तो चलो ये खाद्य सुरक्षा याद शुरू कर लेते हैं भाई हम लोग। कौन सा है अध्याय बीस, खाद्य सुरक्षा। ये आपके अर्थव्यवस्था का आखिर, आखिरी चौथा टॉपिक है, ठीक है। चलो इसमें क्या क्या पढ़ना है बेटा? खाद्य सुरक्षा क्या होती है, ठीक। दीर्घकालीन अदृश्य मतलब क्या होती है? जैसे अगर कोई, हम लोग बोल नहीं सकते कि वो भूखा है, वो क्या है, कुपोषित होता है, जिसको बहुत टाइम तक क्या होता है, खाना सफिशिएंट नहीं मिलता, तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, अदृश्य भूख या दीर्घकालीन भूख, ठीक है। खाद्य सुरक्षा क्या है? भारत में खाद्य पदार्थों की उपलब्धता कैसे होती है, उनकी उपलब्धता कौन कराता है, खाद्य पदार्थों की पहुंच कैसे लोगों तक होती है, पीडीएस हमारे यहाँ राशन दुकानें चलती है ना, और एकीकृत विकास योजना। तो ये सब चीजें हमें इस चैप्टर में पढ़नी है, जहां आपको दो या तीन मार्क्स के लिए तैयारी करनी है, मतलब पचास से साठ शब्दों में पूरे आंसर्स को लिखने की तैयारी करनी है, ठीक। तो इतना ही ज्यादा नहीं पढ़ना है हमें, क्या छोटे छोटे रूप में इस पूरे चैप्टर को डील करेंगे, ठीक है। चलो आ जाओ, चलो पहला पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो, खाद्य सुरक्षा के उद्देश्य बताइए या खाद्य सुरक्षा से क्या आशय है, इसके दो आयाम लिखिए। मतलब आपको यहाँ पे क्या बताना है भाई, खाद्य सुरक्षा के बारे में बताना है। कुछ नहीं, खाद्य सुरक्षा मतलब क्या है भाई, लोगों की जो आवश्यकता है खाने समरूप वो पूरी हो जाए। अब खाना ही जरूरी क्यों है भाई? गवर्नमेंट इतने ज्यादा राशन दुकानें सबसे ज्यादा क्यों चलाती है, गाड़ियों की दुकान क्यों नहीं चलाती है? क्यों? क्योंकि जीवन जीने के लिए हमें मूलभूत आवश्यकताओं में सबसे पहला क्या है, अन्न। अन्न हमारे पास होगा तो हम हर काम कर सकते हैं। अगर आप भर पेट खाना खा के पढ़ोगे, है ना, तो क्या है, आप अच्छे से पढ़ पाओगे। अगर भूख लगते रहेगी तो चिड़चिड़ाते रहोगे ना, अरे ये भी नहीं हो रहा वो भी नहीं हो रहा, वही मस्त खा के बैठो, ज्यादा खा के मत बैठ जाना भाई, नींद आएगा। उतना ही खाना जितनी एनर्जी की आवश्यकता है, थोड़ा थोड़ा खाओ और टाइम टाइम पे खाओ, अपना टाइम टेबल इसी तरह का बना के चलो, ठीक है। तो ये क्या है, जब अच्छे से खाओगे तो एनर्जी आएगी, एनर्जी आएगी तो पढ़ने में मन लगेगा। तो उसीलिए गवर्नमेंट क्या करती है, खाद्य सुरक्षा करती है कि एटलीस्ट भारत में हर उस व्यक्ति को जो भारत का नागरिक है उसको खाने के लिए खाना मिले, जीवन यापन के लिए खाना मिले। तो इसी को हम कह सकते हैं खाद्य सुरक्षा से जोड़ते हैं, ठीक है। तो खाद्य सुरक्षा समझो, किसी भी इंसान को जीवित रहने के लिए जितनी वायु जल की आवश्यकता होती है उतना ही उसे भोजन की भी आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही बात है, पानी पीने की जरूरत है तो हमें खाना खाने की भी जरूरत है। ठीक, सभी लोगों के लिए पर्याप्त एवं पौष्टिक भोजन की उपलब्धता, उसकी पहुंच और उसे प्राप्त करना की क्षमता ही खाद्य सुरक्षा है। ऐसा नहीं भाई कि वो आपके घर के पास दुकान तो है लेकिन सौ रुपए किलो चावल मिल रहा है तो हर कोई उसको खरीद पाएगा क्या? नहीं, तो उसकी पहुंच होनी चाहिए। दूसरी बात है, सामान तो है, ठीक है, तेल शक्कर सब मिल रहा है, बट पता चलता है कि <coughs> सॉरी वो आपके गांव से सौ किलोमीटर दूरी पर है तो आप जा पाओगे क्या? नहीं। तो उसकी पहुंच होनी चाहिए, वो एक्सेसिबल होना चाहिए कि हर कोई उसे खरीद पाए, वही क्या होगी खाद्य सुरक्षा। ठीक है, तो आयाम क्या होगा? भारत में खाद्य पदार्थों की उपलब्धता होनी चाहिए, सरकारी योजनाओं द्वारा खाद्य पदार्थों की पहुंच होनी चाहिए, बाजार और क्रय शक्ति, मतलब हर व्यक्ति को खान खाद्यान्न उपलब्ध हो, हर व्यक्ति की उतनी क्रय क्षमता हो कि वो खाद्यान्न खरीद सके। और तीसरा, <coughs> सरकार ऐसे प्रबंधन करे कि सर, जो <coughs> गरीब तबके के लोग हैं उन तक खाना पहुंच सके। यही क्या होगा खाद्य सुरक्षा के आयाम। तो आपको खाद्य सुरक्षा आएगा दो से तीन मार्क्स में, इतना पूरा लिख दोगे सफिशिएंट है मेरे बच्चों। ठीक है, आगे आ जाओ। भारत में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए वर्ष 2013 में भारत सरकार द्वारा खाद्य सुरक्षा कानून बनाया गया, जिसे खाद्य का अधिकार कानून भी कहते हैं। तो खाद्य का कानून अधिकार कानून कब चालू हुआ था भाई? 2013 में। यह कानून देश के अधिकांश लोगों पर लागू होता है, जिसके अंतर्गत पात्र परिवार को प्रत्येक महीने रियायती मूल्य पर खाद्यान्न मिलता है। हमारे यहाँ राशन दुकानें चलती है ना, एक रुपए किलो चावल, दो रुपए किलो चावल, दस रुपए किलो चावल, ये अलग अलग लोगों को उसके आधार पर मिलता है, है ना। जैसे <coughs> बीपीएल परिवार हो गया, एपीएल परिवार, तो यही खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत आता है। तो अगर हम लोग, आप लोग तो बहुत अच्छे से इस चैप्टर को लिख सकते हो, क्यों? क्योंकि आप लोग जानते हो राशन दुकानों में क्या मिलता है, हम क्यों जाके लेते हैं, हम कितने दरों पर लेके जाते हैं, कौन इसकी व्यवस्था करती है, गवर्नमेंट करती है। तो इस चैप्टर को आप लोग एनालिसिस करके लिखोगे ना बच्चे, याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो वैसे इस चैप्टर को डील करना, ठीक। ऐसा क्या कारण हो सकते हैं कि सत्तर के दशक के बाद अनाजों के उत्पादन में तेजी से वृद्धि हुई? तो ऐसे क्या कारण हो सकते हैं भाई? हरित क्रांति, सिंचाई, रासायनिक खाद की उपलब्धता, सरकार द्वारा किसानों को न्यूनतम ब्याज पर धन की उपलब्धता से सत्तर के दशक में अनाजों के उत्पादन में तेजी वृद्धि। क्या हुई भाई? हरित क्रांति आई, सिंचाई की उत्तम व्यवस्था हुई, रासायनिक खाद का उपयोग किए, किसानों को लोन अच्छे दिए गए ताकि वो ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन कर सके। तो इसी सब के कारण क्या हुआ, सत्तर के दशकों में अनाजों में वृद्धि हुई। ठीक, चलो आगे आ जाओ। पीडीएस के संचालन के लिए FCI food corporation of India कैसे मदद करता है, या सार्वजनिक वितरण प्रणाली को समझाना है। वही मैंने बोला राशन दुकानों की पद्धति को आपको समझा देना। राशन दुकान जान गए, जाते हैं, लोगों को मिलता है, अलग अलग पात्र होते हैं, जिस चीज को आपको लिखना है। ठीक है, <clears throat> चलो देख लेते हैं।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इसके अंतर्गत देश के अधिकांश जरूरतमंदों को उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से रियायती दरों पर खाद्यान्न जैसे चावल, गेहूं, शक्कर, चना, नमक, मिट्टी के तेल आदि उपलब्ध कराया जाता है। ये हम लोग को गांव में मिलता ही है, हम लोग जाते हैं ना मम्मी पापा, आजकल क्या मम्मी मन के नाम पे बनते हैं ना, तो मम्मी मन जाते हैं ना लेबर, दस रुपए किलो चावल, तीस किलो मिलते, पच्चीस किलो मिलते, वही है, ठीक है। सभी वस्तुएं पात्र परिवार को राशन कार्ड के माध्यम से प्रत्येक माह निर्धारित मात्रा में प्रदान की जाती है। इन दुकानों की संख्या चार लाख तिरसठ हजार से भी अधिक है, जबकि अकेले छत्तीसगढ़ में ऐसी दुकानों की संख्या अक्टूबर दो हज़ार चौदह की स्थिति में ग्यारह हजार अट्ठासी थी। इन दुकानों में खाद्यान्नों की उपलब्धता भारतीय खाद्य निगम एफ एस सी आई के माध्यमों से सुनिश्चित की जाती है। एफ एस सी आई अधिशेष उत्पादन वाले राज्यों के किसानों से गेहूं, धान सरकार द्वारा निर्धारित समर्थन मूल्य पर खरीदता है, ठीक है। तो भाई हम लोग उगाते हैं तो क्या देखते हैं ना किसानों, अभी हमारे मतलब कभी पूरा धान बिकत रही ही कौन लेत रही से, सरकार लेवत रही से ना, टोकन मिला है सरकार के है हम अतका रुपए में लेबो, है ना। तो वही क्या होती है, सरकार लेती है और उसी जो अधिशेष खाद्यान्न होता है, खा चावल, धान, गेहूं जो भी होता है उसको एफ एस सी आई खरीदती है। कौन खरीदती है? F S C I, food corporation of India, भारतीय खाद्य निगम, ये खरीदती है। फिर यही क्या है जो अलग अलग राशन दुकानों में है वहां अनाज भेजती है, ठीक है। तो अनाज भेजने की प्रणाली क्या हुई है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। इसको भेजता कौन है, एफ एस सी आई, ठीक। ये सब चीजें आपको लिखनी है, ठीक। चलो आगे आ जाओ। इन फसलों को उत्पादन प्रोत्साहित करने के लिए सरकार पहले से न्यूनतम मूल्य देती है। क्या करती है भाई कि ताकि सरकार को अनाज चाहिए तो अनाज सरकार क्या करेगी, न्यूनतम समर्थन मूल्य, हमन क्या कहते ना दो हजार रुपए दी भूपेश सरकार से तो कह से प्रत्येक बोरा पीछे अटका दूँ, तभी तो उसको हम लोग सब वोट दिए है ना। तो वही क्या करती है सरकार, न्यूनतम समर्थन मूल्य बताती है कि हम प्रति क्विंटल अटका देबो, उसी के आधार पर क्या है सरकार किसानों को जब धान खेत बेच, बेचते हैं, धान बेचते हैं अपने दिसंबर जनवरी में, तो उनको पैसे मिलते हैं, ठीक। एफ एस सी आई अनाजों का संग्रहण एक अन्य उद्देश्य की पूर्ति के लिए भी करता है, वह है बफर स्टॉक। बफर स्टॉक क्या होता है भाई, जब देश में ऐसा होता है कि कुछ सूखे की समस्या आ गई है या कुछ वॉर हो गया या बहुत ज़्यादा कोई भूकंप आ गया, तो उस टाइम अनाज का पूर्ति करना रहता है, तो उस टाइम क्या करते हैं, बफर स्टॉक का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो बफर स्टॉक क्या है के अंतर्गत देश की वर्तमान एवं भविष्य की आवश्यकताओं को देखते हुए पर्याप्त मात्रा में खाद्यान्न का सुरक्षित भंडारण किया जाता है, जिससे कि देश की खराब मौसम, आपदा काल, अनाज की कमी की समस्या को बफर स्टॉक के माध्यम से दूर किया जाए, ठीक है। तो भैया आपको सार्वजनिक वितरण प्रणाली में क्या बताना है कि राशन दुकानों के माध्यम से लोगों को खाद्यान्न पूर्ति की जाती है। इसकी पूर्ति कौन करता है, भारतीय खाद्य निगम। ये क्या करती है, किसानों से भोजन लेत-, लेती है, उसको बे-, बे-, बेचती भी है और जो बचे हुए भोजन होती है उसको क्या करती है, बफर स्टॉक भी बनाती है। तो आपको बफर स्टॉक बताना है, ठीक है। इसमें से जो भी चीजें आप याद आएंगी एग्जाम में लिख देना, मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक। आगे आ जाओ, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार बारह। देखो हमने भारत में कौन सा कब आया था भाई, दो हज़ार तेरह में, लेकिन छत्तीसगढ़ में पहले ही आ गया था दो हज़ार बारह में, ठीक। तो छत्तीसगढ़ पहले ही आगे था अपने लोगों के काम करने के लिए, ठीक है। तो क्या है भाई, हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में लोगों को खाद्यान्नों की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार बारह पारित किया गया था, ठीक।
इसमें कहा गया था राज्य के निवासियों के लिए खाद्यान्न की पर्याप्त मात्रा और अक्षय आहार की अन्य आवश्यकताओं की पहुंच सुनिश्चित कराते हुए उन्हें सम्मानजनक जीवन यापन करने के लिए उचित मूल्य पर खाद्य आहार सुरक्षा उपलब्ध कराने, उससे संबंधित अथवा अनुवांशिक विषय हेतु अधिनियम, ये पूरा नियम बनाया गया था। कब बनाया गया था भाई? 2012 में, ठीक। आगे आ जाओ, दीर्घकालीन भूख से स्वास्थ्य पर क्या क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब क्या है भाई, लगता है कि वो भूखे हैं, भूखे नहीं होते, पोषण खाना मिलता है लेकिन उतनी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती है कि उनका भरण पोषण या पोषक आहार मिल पाए, तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, दीर्घकालीन भूख, ठीक है। अपर्याप्त भोजन लेने की स्थिति यदि लंबे समय तक चलती है तो दीर्घकालीन भूख की स्थिति बन जाती है, ठीक है। मतलब अगर किसी व्यक्ति को 2400 किलो कैलोरी की आवश्यकता है लेकिन उसको सिर्फ 500 से 1000 कैलोरी मिल रही है खाने को, तो क्या होगा, उसको कैलोरी डेफिशिएंट आई, उसको जितनी चाहिए उतनी शक्ति नहीं मिल पाई। दिन भर काम करना है लेकिन उसको 2400 कैलो चाहिए, कैलोरी चाहिए दिन भर के काम करने के लिए, लेकिन 500 से 1000 ही मिल रहा है। चार रोटी खाने की जरूरत है, सिर्फ दो रोटी मिल रही है, एक रोटी शाम को, एक रोटी सुबह, तो दिन भर काम कर पाएगा क्या नहीं? और यही लंबे समय तक क्या हो जाएगा, कुपोषण। तो यही क्या है, दीर्घकालीन भूख क्या है, कुपोषण ही है, ठीक। दीर्घकालीन भूख से कुपोषण बढ़ता है। कुपोषण से शरीर में आवश्यक कैलोरी की मात्रा कम हो जाती है, जिससे शरीर में कमजोरी आने लगती है, कार्य क्षमता घटने लगता है, दीर्घकालीन भूख मौत का निमंत्रण देती है। बहुत सारे लोग होते हैं, देखते हैं कि भूख के कारण मर गए, तो यही होती है दीर्घकालीन भूख। क्या होती है कि उनको जो पोषक तत्व है जो डेली के, वो नहीं मिल पाते, इसी कारण क्या होता है, दीर्घकालीन भूख कुपोषण बनता है और कुपोषण के कारण ही क्या है, लोगों की मृत्यु हो जाती है, ठीक। इतना आंसर आपको लिखना है। आगे आ जाओ बच्चों। <clears throat> चलो, संतुलित आहार की आवश्यकता क्यों है, इसके दो कारण लिखिए भाई। सिंपल सी बात है, कार्य क्षमता में वृद्धि करने के लिए, कुशल कार्य करने के लिए, मानसिक विकास के लिए, सबके लिए क्या है, संतुलित आहार की आवश्यकता होती है। इतनी चीजें तो आप लोग खुद लिख लोगे, इसलिए बोल रही हूँ चैप्टर खुद से लिखो, बहुत ज्यादा अच्छे आंसर आएंगे, ठीक। चलो, संतुलित आहार हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक है। इससे शरीर को पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। फल, सब्जी, दूध, मांस, अंडा आदि संतुलित आहार में आते हैं। इसके लाभ निम्नलिखित हैं। इससे व्यक्ति की कार्य क्षमता विकसित होती है। संतुलित आहार से शरीर में ऊर्जा का संचार होता है। संतुलित आहार मानसिक विकास के लिए आवश्यक है। तो ये सब चीजें क्या है, आप संतुलित आहार आएगा तो उसको आप लिखेंगे। आगे चलो, अनाज की समस्या कैसे दूर की जा सकती है भाई, कैसे हो सकती है? ज्यादा प्रोडक्शन करें, अच्छे अनाज कराएं, जो खाने की बर्बादी को रोके, है ना, पोषक आहार दे, ये सब चीजों से क्या है, अनाज की जो कमी की समस्या है उसे दूर कर सकते हैं। तो क्या क्या लिखेंगे भाई आप इसमें, सिंचाई सुविधा उपलब्ध करने से किसान द्विफसली उत्पादन करेगा, ठीक। किसानों को किसानी कार्य के लिए सुगमता से ऋण उपलब्ध कराए, तो भाई अच्छे से पैसे मिलेंगे तो ज्यादा से ज्यादा अनाज उगाएगा, अच्छे मशीन लेगा, सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराएगा, उर्वरकों का उपयोग करेगा तो प्रोडक्शन ज्यादा होगा, ठीक।
अनाज के आयात से भी अनाज की कमी को दूर किया जा सकता है। अब बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन कम हो रहा है तो हम क्या करेंगे, दूसरे देशों से अनाज मंगा लेंगे, अनाज की कमी दूर हो गई भाई। हमारे यहाँ अगर शक्कर कम हो जाती है तो हम बाजू वाले घर लेबर जाथन ना, दूध अगर चाय पर बना, दूध चाय पर दूध चाहिए नहीं है हमारे घर, हम बाजू वाले जाथन भाई, देत का एक गिलास दूध दे, वही तो है, अपने घर नहीं है तो दूसरे के घर से मंगा लो, दूध कम हो रहा है तो एक गाय और ले आओ। यही सब चीज़ों से क्या है, हम जो खाद्यान्न की समस्या है उसको दूर कर सकते हैं। ठीक, आगे आ जाओ। अब देखो कुछ एकीकृत विकास योजना, अगर इससे क्वेश्चन ज्यादातर नहीं पूछे गए बच्चों, ठीक है, लेकिन प्रश्न आता है तो आपको क्या है, इससे दो से तीन लाइन एटलीस्ट पढ़ के रखो ताकि कुछ भी क्वेश्चन आए तो आप बना सको। ठीक है, चलो देखो क्वेश्चन क्या है भाई। एकीकृत बाल विकास योजना मतलब बच्चों के लिए है, ये समझ आ रहा है। इस योजना के अंतर्गत गर्भवती, शिशुवती महिलाओं एवं छह माह से लेकर छह वर्ष तक के बच्चों के स्वास्थ्य पूरक पौष्टिक आहार आदि के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन किया जाता है। आंगनबाड़ी संचालन इसी के द्वारा होता है। ठीक, इन केंद्रों में बच्चों को नियमित टीकाकरण, स्वास्थ्य परीक्षण के साथ साथ उनकी बढ़ती आयु के अनुसार उचित पोषक आहार उपलब्ध कराया जाता है। यहाँ छोटे बच्चों के लिए विद्यालय पूर्व प्रारंभिक शिक्षा स्वास्थ्य का भी ध्यान दिया जाता है। आंगनबाड़ी के बारे में जानते हो, आंगनबाड़ी में क्या मिलता है, खाना मिलता है, मम्मियों, आजकल महिलाओं को भी मिलता है, बच्चों को भी मिलता है। स्कूल में जाने से पहले क्या करते हैं, वो आंगनबाड़ी में जाके पढ़ते हैं। तो यही सब बारे में लिखना है और यही क्या है, एकीकृत बाल विकास योजना। ठीक, देखो एसएसटी सब्जेक्ट ऐसा ना बेटा, जब आप चीज़ों को देख के समझ के लिखना शुरू करोगे ना, बहुत आसान लगेगा। आप क्या सोचते हो याद नहीं हो रहा है, कितना सारा चैप्टर है, वही कुछ चैप्टर ऐसा क्या होता है जो आपके आसपास चीज़ों से जुड़े होते हैं। जब आप अपने आसपास की चीज़ों को देखकर उसको अपने रूप में लिखना शुरू कर दोगे ना, दूसरों से बहुत अच्छा भी होगा और प्रैक्टिकल नॉलेज आपको बहुत ज़्यादा नंबर देगा। ठीक है, तो एकीकृत बाल विकास योजना आया मतलब याद रख लो आंगनबाड़ी। अच्छा, आंगनबाड़ी पे लिखना है क्या भाई, गर्भवती महिलाएं जो नई नई माता बने हैं, जीरो माह से छः माह से छः वर्ष के बच्चों तक के लिए पौष्टिक आहार देंगे। स्कूल के पहले लोग आंगनबाड़ी जाते हैं, तो ये सब चीज़ें दो तीन पॉइंट लिख दो, हो गया, आंसर बन गया, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। चलो आगे आ जाओ। मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम, ये तो आप ही लोगों का टॉपिक है, है ना। हमारे जो गवर्नमेंट स्कूल बहुत सारे हैं वहाँ क्या मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम चलता है, तो वहाँ खाना मिलता है। अब वहाँ खाना क्यों मिलता है भाई, ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल आए, उनको पौष्टिक आहार मिले, उनका मानसिक विकास हो, इसलिए क्या है मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम सरकार द्वारा चलाया जाता है। हो गया आंसर, और क्या पढ़ना है। विद्यालयीन बच्चों में कुपोषण समस्या को दूर करने, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम जैसी महत्वपूर्ण योजना चलाई जा रही है। मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम में भारत के समस्त राज्यों में सरकारी विद्यालयों में चलाया जाने वाला एक प्रमुख कार्यक्रम है। बस इसमें छह से चौदह वर्ष तक की उम्र के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के साथ साथ मध्यान्ह भोजन मतलब दोपहर का भोजन दिया जाता है। शासन द्वारा निर्धारित मेनू के अनुसार इसे उच्च गुणवत्ता पौष्टिक आहार दिया जाता है। सरकार क्या करती है, पूरा मेन्यू बताती है कि इस दिन अंडा देना है, इस दिन दूध देना है, इस दिन ये सब्जी बनेगा, इतना चावल मिलेगा, पूरा सरकार मेन्यू बना के देती है। उसी के अकॉर्डिंग क्या है, आप लोगों को स्कूल में खाना मिलता है। तो यही क्या है मध्यान्ह भोजन। ठीक है, तो मध्यान्ह भोजन हर सरकारी स्कूल में चलाया जाता है, हर राज्यों में चलाया जाता है। और ये क्या है, हर बच्चों के पौष्टिकता को, पौष्टिक आहार को देखते हुए उनका मेन्यू डिसाइड किया जाता है। तो इसके बारे में आपको लिख देना, ज़्यादा कुछ नहीं इस चैप्टर में, जो चीज़ें आप लोगों को खाने के लिए जरूरी है ना, पौष्टिकता, मानसिक विकास, यही सब चीज़ें इसमें डालनी है, ठीक। मोटे अनाज, मोटे अनाज में क्या आता है भाई? ज्वार, रागी, बाजरा, ठीक है। पतले अनाज में चावल, गेहूं, ठीक। मोटे अनाज क्या है? जहाँ पे बहुत शुष्क प्रदेश होते हैं वहाँ क्या है, मोटे अनाज का उत्पादन किया जाता है, या जहाँ बहुत ज्यादा खाद्यान्न की समस्या होती है तो मोटे अनाज का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो मोटे अनाज को इस थोड़े से तरीकों से याद कर लो, ठीक है। चलो अब हम इसमें क्या आ जाते हैं, इसमें हम एमसीक्यूज में आते हैं क्योंकि इसमें से एक नंबर के क्वेश्चन भी आने वाले हैं, ठीक। चलो उसको डील कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ में 2012 में पारित क्या हुआ था? खाद्य सुरक्षा अधिनियम। और भारत में कब पारित हुआ था भाई? पूरे केंद्र में बोलोगे तो 2013 में, ठीक। दोनों को घुमा के पूछ सकता है। विद्यालयीन बच्चों को दिया जाता है, क्या दिया जाता है? मध्यान्ह भोजन, यही है, मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम चलता है। आगे आ जाओ, मध्यान्ह भोजन में दिया जाता है दाल चावल, उच्च गुणवत्ता और पौष्टिक आहार, दूध, फल, अवशेष भोजन। क्या दिया जाता है भाई? उच्च गुणवत्ता युक्त पौष्टिक आहार। तो इसका आंसर होगा बी। जिनकी क्रय शक्ति कमजोर होती है वे भोजन नहीं करते, वे भोजन नहीं खरीदते, कुपोषित हो जाते हैं, पोषक आहार नहीं खरीद पाते। क्या होते हैं? पोषक आहार नहीं खरीद पाते। क्रय शक्ति कम है तो वो दाल चावल तो खरीद लेंगे, लेकिन उनको जो पौष्टिक प्रोटीन की आवश्यकता है, कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता है या सब्जियां खरीदने की, वो ये नहीं खरीद पाते। इसलिए क्या है, वो पोषक आहार नहीं खरीद पाते। आपको ये आंसर टिक करना है, ठीक है। नब्बे प्रतिशत तक मानसिक विकास किस उम्र में हो जाता है भाई? पांच वर्ष में। इसलिए क्या है, जो सरकार है वो छह माह से छह छह माह से छह वर्ष तक के बच्चों को क्या करती है, आंगनबाड़ी में पोषक युक्त आहार देती है, ठीक। बीएमआई का पूरा नाम क्या है? Body mass index, option D, ठीक। आगे आ जाओ, एफएससीआई किसानों को अनाज को क्या करती है? न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदती है, ठीक है। बताया था ना, डॉग क्या करती है, हर पर सरकार क्या है, जैसे ही खेती का सीजन आता है घोषणा करती है कि इस बार इतने इतने क्विंटल रुपए में खरीदा जाएगा, ठीक। एफएससीआई का मतलब क्या है बताओ भाई? भारतीय खाद्य निगम, ऑप्शन बी, ठीक। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू हुआ था भाई बताओ? 2013 में। खाद्य सुरक्षा का अर्थ है भोजन की उपलब्धता, खाद्यान्नों खाद्य पदार्थों की उपलब्धता, बाजार में क्रय शक्ति, ठीक है, मतलब भोजन भी चाहिए, खाद्य पदार्थ मतलब हर किसी के पहुंच हो सके और सब उसको खरीद सके, तो इसमें क्या आएगा? उपरोक्त सभी, ठीक। आगे आ जाओ, अब इसको क्या है, हमें जोड़ी मिलाना, ठीक। चलो देख लेते हैं भाई, मानसिक विकास कैसे होगा भाई? मानसिक विकास कब तक होता है? पांच वर्ष की आयु तक, ठीक है। मोटा अनाज कहाँ होता है? जहाँ क्या होता है, शुष्क प्रदेश होते हैं, जहाँ क्या है, पानी की सिंचाई क्षमता कम होती है, ठीक है। तो मोटा अनाज कहाँ जाएगा? शुष्क भाग, डी।
मध्याह्न भोजन कहाँ चलाया जाता है भाई? विद्यालयों में। ए। मूल्य वृद्धि में सहायक कौन होते हैं? जब आप जमाखोरी कालाबाजारी करोगे, बहुत ज्यादा खाने को जो उत्पादन हुआ है उसको जमा करके रख लोगे तो क्या होगा? खाद्यान्नों का शॉर्टेज होगा, शॉर्टेज होगा, कमी होगी, तो क्या होगा? दस रुपए किलो चावल क्या सौ रुपए किलो चावल हो जाएगा, तो यही होगा कालाबाजारी। अदृश्य भूख क्या होती है भाई? शारीरिक कमजोरी को डेवलप करती है, ठीक। पीडीएस क्या है? खाद्यान्नों की उपलब्धता, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इसके द्वारा क्या करते हैं हम? खाद्यान्नों की उपलब्धता कराते हैं, ठीक। तो बच्चों ये चैप्टर पूरा खत्म हो गया। आपके एग्जाम सीरीज का बस लास्ट चैप्टर दो से तीन और बचे हुए हैं, दो ही चैप्टर और बचे हैं, उसके पूरा ये चैप्टर सीरीज खत्म हो जाएगा। ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, इसी तरीके से सुनते रहो, पढ़ते रहो और पूरा चैप्टर को तैयारी करो। अब रिविजन चालू कर लो, आई होप रिविजन कर चुके होंगे। लिखने की प्रैक्टिस ज़्यादा करो, तीन तीन घंटे के स्लॉट में बैठो और जितना ज़्यादा हो सके अब एक जगह दिमाग लगाओ, थोड़ा छोटा ब्रेक लो, फिर पढ़ो, फिर ब्रेक लो, फिर पढ़ो। खाने पीने की व्यवस्था बहुत ज़्यादा है, पोषक आहार नहीं लोगे एग्जाम में होगा। और अभी से ज़्यादा रात जग के नहीं, प्रॉपर टाइमिंग में पढ़ो, खाना अच्छे से खाते रहो, भूख प्यास रह के कुछ नहीं होने वाला। एग्जाम टाइम के टाइम आपको तैयार करना है। अभी पता चला ज़्यादा भूखे रहोगे तो वही अदृश्य भूखी होगी, अदृश्य भूखी होगी, उस टाइम कमजोर पड़ोगे, ठीक है। तो पूरी चीज़ें वैसी करते रहो, इसलिए यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम देने वाले लोग खाद्य सुरक्षा मतलब खाने पीने की चीज़ तो लेके रखो, ठीक है भैया, हर दो तीन, और ज़्यादा खा के मत बैठा करो, कम कम खा के बैठो और अच्छे से खाओ। दाल चावल खाओ, दूध पियो, शेक बना के पियो, घर में फ्रूट्स रखो, है ना। दूध तो सबके घर में आता ही होगा, है ना, हम तो गांव वाले में है ना, तो गांव में तो दूध बहुत रहते, दूध पियो, रात को सोने के टाइम अच्छा सा दूध पी के रख सो, तो ये सब चीज़ें करो ताकि आपका बॉडी फिट रहेगा। बॉडी फिट रहेगा तो हर एग्जाम अच्छे से क्रैक कर पाओगे, ठीक है। तो चलो हम अगले चैप्टर में मिलते हैं, तब तक अच्छे से पढ़ाई करते रहो, बेस्ट ऑफ लक।